अब यह जो टॉपिक आप देख रहे हैं लिखा हुआ प्रॉब्लेम बेस्ट ऑन साइक्योमेट्री यह जो टॉपिक है यह सच के नहीं कुछ बोला नहीं जा सकता है कि यहीं से पूछा जाएगा यहीं से अभी तक आप जितना कुछ पढ़े हैं उसमें से कही से भी यह पूल नहीं है कि ऐसे ही इसको सॉल करना है या ऐसे ही सॉल करना है हर को सॉल करके आप सीखेंगे कि इस तरह का कोश्चन को आप कैसे सॉल कर सकते हैं सीधे पहला ही कोश्चन लिखे और उसी को सॉल करके सीखेंगे किस तरह के कोश्चन को सॉल कैसे करते हैं रहीं वाट मास of copper oxide will be obtained on heating, will be obtained on heating 12.35 gram of copper carbonate, 12.35 gram of copper carbonate, atomic mass of copper is 63.5 gram per mole, gram per mole. अब इतना ही सवाल में आपको दिया हुआ है, आपसे क्या बोलें? कि बताईए कि carbon, sorry, copper oxide कितना produce होगा? अब इसके लिए psychometric का use तो करना ही है, पहले सबसे पहले आपको क्या करना होगा? इसके balance chemical equation को लिखना होगा, तो copper oxide को जब आप क्या कीजेगा? heat कीजेगा, copper carbonate को, तो आपको क्या मिलेगा? copper oxide मिलेगा, और साथ में आपको carbon dioxide मिलेगा, साथ में क्या मिलेगा? carbon dioxide मिलेगा, यहाँ तक पहली बात समझना आगे, अब इसका mass जोड़िये? 63.5 प्लस 12 प्लस 48 है ना? जोड़िये जरा कितना आ रहा है? इसको जरा सम करके पता ही कितना रहा है? 123.5 ग्राम आ रहा है और यह copper oxide है, इसको जरा जोड़िये कितना रहा है? 63.5 प्लस 16 इसको जोड़ें से कितना आ रहा है? 7.95 इसको जोड़ किया रहा है? और उन्हों ने बोला कि final answer किया रहा है? तो उसको मैंने balance chemical equation है, balance chemical equation कैसे कह सकते हैं कि इसके एक mole से इसका क्या मिल रहा है? एक ही mole मिल रहा है, तो मैं कह सकता हूँ 123.5 gram of copper carbonate gives how much? 79.5 gram of copper oxide तो एक gram कितना देगा? एक gram of this will give 79.5 whole divided by 123.5 आपको सवाल में कितना पूछा है? आपको सवाल में पूछा है 12.35 gram तो यह क्या होगा? 12.35 gram कितना देगा? 79.5 whole divided by 123.5 इंटू 12.35 इसको जब आप सॉल कीजेगा? तो यह एक बार में और यह दस बार में और फाइनल आंसर होगा 7.95 gram एप्रॉक्सिमेटली 8 gram बट एप्रॉक्सिमेशन का ज़रत नहीं जब एक्जाक्ट आया है तो ठीक है? तो यह mass and mass relationship था कैसा relationship था? mass का mass से relationship पर जो दोई नहीं हर बार mass से mass मांपूछेगा? mass का volume से पूछ सकता है? mass का number से पूछ सकता है? तीनी तरह का relationship तो आप लोग जानते हैं कौनकौन सा? mass mass, mass number, mass, volume तो पहला सवाल सवौज में आ गया अगला सवाल लिखे है? 10 gram of MgCO3, 10 grams of MgCO3, 10 grams of MgCO3, 10 grams of MgCO3, decomposes on heating to give 0.1 mol of carbon dioxide, 0.1 mol of carbon dioxide and 4 grams of MgCO, 4 grams of MgCO, what is the percentage purity of MgCO3, what is the percentage purity of MgCO3, percentage purity क्या होता है, कितना mass आपके calculate करने पर आया, divided by कितना mass दिया गया था, तो कितना calculate करके आओ निकाल लीजे, divided by total into 100 will give you the percentage purity, अब निकालेंगे कैसे, तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, इसका equation लिखेंगे, कि MgCO3 को, जब आप क्या करते हैं, heat करते हैं, तो यह आपको दो ही चीज़ देगा, MgO देगा, और साथ में क्या देगा, CO2, इसका moles आपको दिया हुआ है, और इसका mass आपको दिया हुआ है, इसका mass निकाल लिएंगे क्या, इसका mass निकाल लिए, Mg का mass कितना होता है, 24, Mg is 24, plus carbon is 12, and this is 48, इसको जब आप solve कीज़ेगा, तो कितना आएगा, इसको solve कीज़ेगा, तो कितना आ रहा है, 84 gram आ रहा है, this is turning out to be 84 gram, और यह MgO कितना है, 24 plus 16, this is 40 gram, simple logic है, कि 40 gram MgO आपको कितना से मिला है, 84 से, तो 4 gram MgO आपको कितना से मिलेगा, logic question का सौंच में आ रहा है, क्या बोल रहे हैं, आपको उसने बोला था, question में solve कर क्या पला है, 40 gram of MgO is formed, from 84 gram of MgCO3, तो 1 gram का निकाल लीजें, और 4 gram का निकाल लीजें, क्या होगा, 84 by 40, और 4 gram का क्या होगा, 84 by 40 into 4, solve कीजेगा कितना आएगा, solve कीजेगा आएगा, 8.4 gram, तो आपके पास, चो MgSO4 आया है, वो कितना आया, 8.4 gram, तो percentage priority निकालना है, percentage priority is equal to mass obtained, divided by total mass into how much, 100, solve कीजेगा answer कितना आएगा, 84%, तो यह जो MgCO3 आपने लिया था, वो कितना परसेंट प्यॉर है, 84% प्यॉर है, done, अगला लिखे है, KCLO3 on heating, KCLO3, अगला question, यह सब ने लिख लिया, KCLO3 on heating, gives, KCLO plus O2, KCLO plus O2, what is the volume of O2 at NTP, what is the volume of O2 at NTP, liberated by, 0.1 mol of KCLO3, 0.1 mol of KCLO3, कह रहा है, KCLO3 को, जब आप decompose करिएगा, आपको दो ही चीज मिलेगा, KCLO plus O2, सबसे पहला काम होता है, आप इसको क्या कीजे, balance कीजे, balance कीजेगा, तो यहाँ 2 है और यहाँ 3 है, इसके आगे 2 लगा दीजे, और इसके आगे 3 लगा दीजे, तो oxygen हो गया, balance, यह potassium और इसके आगे भी क्या लगा दीजे, 2 लगा दीजे, स्ट्राइक्योमेट्री से मुझे क्या समझ में आ रहा है, इसका 2 mol, से इसका मुझे कितना mol मिला है, 2 mol मिला है, हम इसका 0.1 mol लेंगे, तो इसका volume कितना होगा, यह हमको क्या करना है, निकालना है, यही निकालना है न, ध्यान से देखें, 1 mol, of, 1 मिनट, साथ सब पहले क्या लिखेंगे, 2 mols, of, KCLO3, कितना mol मिलेगा हमको, direct volume में भी लिख सकते हैं, वैसे दो, तो direct की volume में लिखते हैं, 3 mols of KCLO3 gives, या, हटी के gives, 3 into 22.4 liter, of O2, लिख सकते हैं क्या देखेंगे दो, of O2, यह line समाज में आ गई, तो फिर question खतम हो गया, यह line समाज में आ गई तो बोलिए, इसके 2 mols से इसका 3 mol, तो इसके 2 mols के CLO3 से, mols के जगा फिर 22.4 लिख सकते हैं, बताये थे ना, कि mols तीन ही चीज़ों से related है, एक number, एक mass, और एक volume, तो volume साथ ने इसको क्या कर दिया, relate कर दिया, जब इसको relate किया तो ऐसा आ गया, अब एक mol, एक mol, यह तो हो गया 2 mol का, आपको क्या निकालना है, 0.1 mol, तो पहले 1 mol का निकाल ले थे, एक mol, of, KCLO3 gives, 3 into 22.4, divided by, 2, और आपको कितने में पूछा है, 0.1 mol, तो 0.1 mol में क्या होगा, 3 into 22.4 by 2, into 0.1, solve कीजे, जो answer आएगा भही, क्या होगा, answer होगा, 3.36 liter, will be your, will be your answer, इसको solve करने पर कितना आएगा, 3.36 आएगा, अधी 3-4 सवाल कर लिए, थोड़ा logic develop हो रहा है, सबसे पहला काम क्या है, equation लिखना, equation अगर आप सही लिखेंगे, तो ही सवाल solve होगा, वो भी कैसा, violence the chemical equation, violence chemical equation, अगर आपने सही लिखा है, तो आप उसका सही perfect answer, दे पाएगे, question लिखेंगे, what volume of air at NTP, what volume of air at NTP, containing 21% oxygen by volume, what volume of air at NTP, containing 21% oxygen by volume, is required to completely burn 1000 gram of sulfur, completely burn 1000 gram of sulfur, containing 4% incombustible matter, containing 4% incombustible matter, मैं वाप से question रिपीट कर रहा हूँ, what volume of air at NTP, containing 21% oxygen, by volume is required to completely burn, 1000 gram of sulfur, containing 4% incombustible matter, तो यह वाला जो question है, बहुत ही आसान question है, अगर आपने इसको धीक से समझा है, ध्यान से देखिए हैं, यह जब समझने वाला question है, कह रहा है, 1000 gram आपके पास क्या है, sulfur है, इस sulfur को आप क्या कर रहे हैं, जला रहे हैं, तो इस 1000 gram में से, करत 4% ऐसा sulfur है, जो जल ही नहीं सकता, तो पहले तो मैं निकाल लेता हूँ, जलने वाला sulfur हमारे पास, इस sample में कितना है, तो 1000 gram sulfur में, अगर 4% आप निकाल लीजेगा, तो 4% अगर incomposible है, तो combustible कितना होगा, 96% of 1000, और जो आप इसको salt कीजेगा, कितना हैगा, 96 divided by 100, into 1000, यह जागा 960 gram, 960 gram क्या निकल के आगया, जलने वाला sulfur, जिसको आप जलाएंगे तो वो जल जाएगा, वो sulfur कितना है, 960 gram आया, अब इसके आगे, sulfur की reaction, जब आप oxygen से करते हैं, तो मुझे क्या मिलता है, sulfur dioxide मिलता है, correct, अब इसका 32 gram, से इसका, 22.4 liter, क्योंकि इसको stoichiometric coefficient में, यह भी 1, यह भी 1, तो इसके 1 mole से, इसका 1 mole, तो इसके 32 gram से, अगर आप mass और volume को relate करेंगे, तो इसका 22.4 liter जलेगा, नहीं जलेगा, clear, मैं statement में क्या लिखूँगा, मैं statement में लिखूँगा, 32 gram, of, sulfur, is burned, in, 22.4 liter of, 22.4 liter of, oxygen, 22.4 liter of, oxygen, एक gram बराबर, 22.4 divided by, 32, और आपको कितना gram का चाहिए, 960 gram का कितना होगा, 22.4 divided by, 32 into, 960, solve करके दिखिए, मेरे ख्याल से एक बार में, और ये तीस बार में जाएगा, और ये होगा, 66.7, multiply करिए, 4, 3, 12 का 2, 7, 6, point होगया, तो इतना liter आ गया है, 6, 72 liter, clear, अब, आपको सवाल में क्या बोला है, आपको सवाल में बोला है, आपको सवाल में बोला है, 21% oxygen, 21% जो है, air में क्या है, oxygen है, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है, कि 21 liter, of oxygen, is, present in, 100 liter, of air, एक liter oxygen में, कितना air होगा, 100 by 21, आपको कितना liter में चाहिए, 672 liter में कितना होगा, 100 by 21 into 672, ये भी मुझे लगता है, साथ कट जाएगा, देखें कितना answer आ रहा है, इसको सॉल करके, इसको जब आप सॉल कीजेगा, the answer will be, 3, 2, double, 0 liters, कितना आ रहा है, 3, 2, double, 0, इसका मतलब ये 32 times में क्या हो जाएगा, कट जाएगा, इतना liter आपका क्या आ गया, answer आ गया, क्या कर रहे हैं, सिर्फ जो सवाल दिया है, उसको स्टाइकियोमेट्री के साथ ही तो मिला के लिक रहे हैं, कोई अलग से तो कुछ कर नहीं रहें, जो simple equation दिया गया था, उसी को solve कर रहे हैं, और solve करके बस, ये unitary method बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, unitary method, 5 pin का दाम 10 रुपया थे, 1 pin का दाम कितना, तो 15 pin का दाम कितना, यही ने लगा रहे हैं, और क्या लगा रहे हैं, बच्पण में सीखे ने, यही सीख सीखे तो हम मैच सीखे, कि भाई, 2 pin इतना रुपया में, तो 5 pin कितना रुपया में, नहीं, अगला स्वाल ले, calculate the amount of KCLO3 needed, calculate the amount of KCLO3 needed, to supply sufficient oxygen, for burning, calculate the amount of KCLO3 needed, to supply sufficient oxygen, for burning 112 liters of carbon monoxide gas, at sufficient oxygen for burning, 112 liters of carbon monoxide gas, at NTP. बढ़ा ही अच्छा सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है, बस मैं सवाल आपको समझाता हूँ, answer मैं आपसे expect कर रहा हूँ, कि answer आप लोग खुद लिखे, क्या कह रहा है, question ध्यान से सुनी, कह रहा है, कितना amount KCLO3 को आप क्या करेंगे, burn करेंगे, या decompose करेंगे, तो जो oxygen आपको मिलेगा, वो ही oxygen से अगर आप carbon monoxide को जला रहे हैं, तो 112 लीटर आपको क्या मिल रहा है, पुरा पुरा sufficient क्या हो जा रहा है, जल जा रहा है, मतलब KCLO3 को, जब आप, decompose करेंगा, आपको क्या मिलेगा, KCLO plus O2, अभी थोड़े दे पहले ये वाला equation लिखे थे, थोड़े दे पहले हमने ये वाला equation लिखा था, KCLO3, when gives KCLO plus O2, आज ही के class में दूसरा या तीसरा question इसी के उपर दिये थे, अब कह रहा है, कि जितना oxygen यहां produce हुआ है, that is sufficient to burn carbon monoxide, that is sufficient to burn, that is sufficient to burn carbon monoxide, that is sufficient to burn carbon monoxide, और carbon monoxide burn करके क्या देता है, carbon dioxide देता है, मतलब ध्यान से समझे, जितना O2 यहां पैदा हुआ है, वही O2 यहां तंजिव होगा, जितना O2 वहां पैदा हुआ है, वही O2 यहां तंजिव होगा, और इसका लीटर दिया हुआ है, 112 लीटर, इसका कितना दिया है, 112 लीटर, आपसे पूछ रहा है, कि बताईए कितना KCLO 3 लिया होगा, तो पहले इन सब को बाइलेंस कीजिए, दोनों equation को क्या कीजिए, बाइलेंस कीजिए, तो जब आप इसको बाइलेंस करेंगे, मेरे ख्याल से यहां 2 लगेगा, यहां 2 लगाएंगे, तो यह जाएगा 4, यहां 2 लगा दीजिएगा, तो यह भी हो जाएगा 4, बाइलेंस हो गया, रेखे दो, डन, कोई डाउट है तो बुचिए, नहीं, अब, यह दोनों equation तो बाइलेंस हो गए, लेकिन, हम लोगों, जितना oxygen यहां पैदा हुआ है, उतना ही oxygen यहां यूज हुआ होगा, तो यहां पे 3 times oxygen और यहां पर, तो इसको भी पहले क्या करना होगा, 3 time में convert करना होगा, जब यह 3 time में convert होगा, तो नया equation क्या हो जाएगा, 6 times carbon monoxide, when react with 3 times O2, it gives 6 times carbon dioxide, अब जाके दोने equation क्या होगाई, … तो जितना यहां पैदा हुआ, उतना ही यहां क्या होगा, यूज होगा, अब स्टाइक्योमेट्री से हम लिख सकते हैं, इसके 6 molecules, इसके 6 moles, यAniецके 3 moles से इसका 6 moles, य इसके 6 मोल से इसका 3, लिख सकते हैं ना, 6 moles of carbon 1 oxide को burn करने के लिए कितना चाहिए 3 moles O2 चाहिए तो आपको कितना बोला है आपको कितना बोला है 112 liter तो पहले इसको भी liter में बदल देते हैं 6 into 22.4 liter of CO 3 into 22.4 liter of O2 इसके 1 liter से कितना होगा 3 into 22.4 whole divided by 6 into 22.4 और 112 liter का कितना होगा इसको इंटु क्या कर दीजेगा 12 से 3 into 22.4 divided by 6 into 22.4 into 112 ये दुनों कड़ गया ये एक बार में दो बार में ये कितना आ गया 56 56 liter आ गया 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 ये आक्सीजन का कंजम्शन कितना निकल के आ गया 56 liter हम लोग को क्या बोल रहा है अब मुझे ये पता चल गया कि ये कितना लीटर है अगर ये 56 है ये भी कितना होगा क्योंकि यहां यहां पर जो भी volume आया है वो आया कहां से यहीं से न आया है वहां जो भी आया था वो यहां आया था अगर ये 56 है तो अभी यहां से आया होगा अब इसके तीन मॉल से इसका तो इसके एक मॉल से इसका जो भी इसके 56 liter से इसका आपको इसका लीटर में आंसा चीए कि volume मास में क्या बोला है calculate the amount तो इसका लीटर इसका amount के साथ relate करिये इसके तीन से इसका दो तो इसके एक से इसका कितना तो इसके 56 liter से इसका कितना लीटर और लीटर को फिर किसमें बदल लीजे मास में बदल लीजे clear solve कीजे solve कीजे क्या आ रहा है देखिए तो अब यहां से आप clearly देख सकते हैं कि इसके तीन मोल से इसका कितना मोल से है दो मोल से है तो आप इसी स्टाइकियोमेटरी को यूज करके वहाँ पे एक लाइन लिख सकते हैं क्या ध्यान से देखिए three moles three moles of O2 is produced from two moles of KCLO3 यह लिख सकते हैं क्या हम लोग को क्या पूछा है यहां पे मास पूछा है और इधर क्या दिया हुआ है volume तो three moles को volume में बदलिएगा तो क्या लिखेगा three into twenty two point four liter लिखेगा और two moles को जब मास में बदलिएगा तो क्या लिखेगा two into one twenty two point five लिखेगा इसके इतना लीटर से इतना ग्राम इतना लीटर से इतना ग्राम हम statement नहीं लिखे रहाए आप लोग लिख लिखेगा एक लीटर से कितना ग्राम two into two into one twenty two point five divided by three into twenty two point four लेकिन आपको कितना लीटर का चाहिए आपको चाहिए fifty six लीटर का 56 इंच का मोदी जी का सीना था नहीं वो लिखा था नहीं मोदी जी का सीना ट्वेंटी इसको इंटू fifty six कर दिए जब आप इसको solve करिएगा answer आएगा two zero four point one six seven ग्राम clear logic भी clear है इस तरह से आप देख पा रहे हैं कि stoichiometry को कैसे use करके हम लोग क्या करते अलग-अलग type का question solve करते then एक concept है उसको हमने बोलते हैं limiting reagent सुने हैं इसके बारे में limiting reagent सुने हैं क्या होता है limiting reagent साइसा बताईए what is a limiting reagent यह समझना आया इस तरह का question समझना आ रहा है what is a limiting reagent बताईए हाँ example ही बताईए बहुत अच्छा आपके सर ने आपको बताई है हाँ मैं बताई है example मैं देता हूँ ध्यान से सुनिएगा आपको समझ में आ जाएगा चलिए अच्छा आप copy में देखके आपको याद आ गया ना अब जो मैं बोल रहा हूँ उसको ध्यान से चुनिए limiting reagent किसे बोलते हैं एक छोटा सा example लेते हैं उसी से limiting reagent कोशिस करते समझेगा मान लिजे कि आप किसी college में आप president है खुद है ना college में president होगा रहोता है आप किसी college में president बने है और आपको कल कोई fest college होगना में cultural fest tech fest सब होता रहता है आपको एक fest organize करना है उस fest organization में आपको 1000 page jerox कराना है एक ही दिन में मनलब या 10,000 मान लिज़े अगर आपको 1000 कम लग रहा है 10,000 copy print करवाना है तो कितने pages print कराने हैं आपको 10,000 page आपको क्या करना है print कराना है और ये decide हुआ है रात के 8 बजे president ने किसी को बोला जैसे अश्मीत को बोला बाइस president था है कि अश्मीत जाओ आपी 8 बज़रा है कर सुबे 7.5 बजे अपना event है तुम ये 10,000 copy print करा के ले आओ अब ये क्या करेगा तुरंट उससे पैसा लिया होगा और तुरंट भाग गया होगा जरॉक्स वाले भाईया के पास जरॉक्स वाले भाईया के पास गया होगा तो जरॉक्स वाले भाईया कर सुबे 7.7 बजे ये 10,000 copy print करके दे देंगे इसमें क्या क्या चीज़ है required है सबसे पहला जो सबसे important चीज required था वो क्या है कि भईया के पास 10,000 पेपर होना चाहिए अगर उनके दुकान में रात में 8 बजे 10,000 पेज नहीं होगा तो कल सुबह हमें पेज डेलिवर नहीं होगा मान लीजे कि उनके पास 10,000 के अब 20,000 पेज है लेकिन Gerox मसीन के अंदर जो इंक लगता है वो इंक 5000 कॉपी प्रिंट करने योग यही बचा हुआ है 5000 के बाद और प्रिंट नहीं होगा तो 5000 पेज के बाद अगा प्रिंट नहीं होगा तो इंक उतना ही बचा हुआ है जितना 5000 पेज होगा अभी यह अमारे 5000 पेज को प्रिंट होने नहीं देगा लेकिर उनके पास sufficient इंक भी था इंक की मात्रा भी क्या थी sufficient थी अच्छा ये भी अमारे पास sufficient है और ये भी अमारे पास sufficient है अब तीसरा क्या हो सकता है machine जो रात भर print करेगा उसके लिए electricity लगेगा कि रात भर बिजली रहेगा ये गर्मी का दिन है अगर रात भर बिजली ही नहीं रहे रात भर माली छे घंटा का वो काम है पूरा और छे घंटे बिजली ही नहीं रहे तो आप print करके नहीं दे पाईए तो अगला है electricity electricity भी six hours वहाँ पे क्या होना चाहिए होना चाहिए शौथा and the worship body अपने sleep को sleeplessness में बदलना हुआ अगर ऐसा हुआ तो जाके कल 7.30 बजे ये अपने president को सुबह 10,000 copy दे पाएगा कोई doubt यानि reaction में अब इसको मैं अगर तबदील करूँ तो reaction का reactant क्या है 10,000 copy का print होना और product क्या है 10,000 copy print हो गया इस reaction को complete करने के लिए 10,000 pages लगे इंक लगा electricity लगी और नींद भी लगा मलब ये नींद नहीं आना चाहिए उसको माल लीजे वो जो भाईया है उसके पास 10,000 copy था इंक भी था रागबर electricity भी था ये भाईया सो गय तीन गंटा बाए 10,000 copy print हुआ अरे वो तो आएंगे अभी उपर आएंगे पहले भाईया ही तीन गंटा में सो गए तो कल सुबे 10,000 copy मिलेगा तो हमारे reaction को किस ने रोग दिया भाईया ने रोग दिया अच्छा माल लीजे भाईया भी बोलेंगा मढ़या हम जगेंगे हम एक का दो रुप्या देने के लिए तैयार थे भाईया भोले हम जगने के लिए तैयार है लाइन ही कट गई अब भाईया पास ना inverter है ना generator है इस बार हमारे reaction को कौन रोग देगा माल लीजे भाईया भी जग गए राद बार लाइन भी थी पेज भी था लेकिन जो इंग था वो पास जार के बाद खतम हो गया जैसा कि उन्होंने कहा कि भाई हमार मशीन ही खराब हो जाए इंग खतम हो जाए तो क्या हमारा reaction कंप्लीट होगा इस बार reaction को इस ने रोग दिया सब कुछ था भाई अभी जगे थे electricity भी थी मशीन भी काम कर रहा था इंग भी था भाई अक पस पेज ही नहीं 6000 पेज के बाद मुंके पास पेज ही नहीं पूरा reaction कंप्लीट होगा तो every time जो हमारे reaction को complete करने को क्या कर रहा है restrict कर रहा है जो reaction को complete नहीं होने दे रहा है completely वो क्या कह रहा है limiting reagent वो हमारे इस process को limit कर दे रहा है वो हमारे process को complete नहीं होने दे रहा है वो हमारे process को limit कर दे रहा है ऐसा कोई भी agent जो हमारे process को क्या कर दे limit कर दे, हमारे process को रोक दे, हमारे reaction को complete होने से अधूरा छोड़ दे उसको हम लोग क्या कहते हैं that is only called as limiting reagent got it the react, got it तो limiting reagent उस agent को बोलते हैं जो reaction को complete ना होने दे यह तो हो गया general बात अब मानली जी इसको मैं reactions में convert करूँ, तो एक reaction लेते हैं, carbon plus oxygen gives carbon dioxide normal यह balance chemical reaction है इसके 12 gram से इसका अगर 32 gram आपको मिलेगा तो यह 44 gram बन जाएगा कोई दिकत यह इसका balance chemical equation का मास दिया हो है, लेकिन हमारे पास यह 16 gram ही present है कितना present है 16 gram present है इसके एक mole से इसका एक mole consume हो रहा था तो इसके 32 gram से इसका कितना consume होगा 12 gram लेकिन हमारे पास है कितना 16 यह इसका आधा है इसका भी आधा ही consume होगा तो after the end of the reaction यह कितना consume होगा 6 gram Cow और 6 gram क्या हो गया होगा बच गया होगा यह हमारे पास खतम हो गया होगा और इसके एक mole इसके एक mole से इसका एक mole तो इसके आधा mole से इसका आधा यह हमको कितना मिला होगा बाइस दरा मिला होगा यह खतम हो गया अब रियक्शन फर्दर कंटीन्यू नहीं करें दोनों रहेगा तब न मिल कि यह बनाएगा एक हो खतम हो गया तो जो जादा है वो बच जाएगा जो लिमिटिंग था वो खतम हो गया और उसके कर्स्पॉंडिंग आपको क्या मिल गया हम्माकता में है वह विसाइड करता है कि मैंना प्रड़क्त कितना बनेगा और मेरा जो Wassukil एक हुए कितना जी आकंजीऊ खूने के बाद बच गया इस दूनो यह चीज़ फांट करने का क्या तरीपा है पता कैसे चलेगा कि कौन लिमिंटिंग रिएजन्ट है शे देखें देखें तो नहीं बता कर सकते हैं कुछ तरीका हो इसको फाइंट करने का वड़ी क्या तरीका फाइंट करने का लिमिंटिंग रिएजन्ट याद करकें करीं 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 याद करीं देखें याद क्या होता है आपको? कुछ बताई थी मैडम? क्या बताई थी? क्या क्या क्या? Unitary method. टुक. देखे, simple सा एक formula है to find the limiting reagent. simple सा एक formula है to find the limiting reagent. LR is equal to moles divided by moles by psychometry, moles divided by psychometry. जिसका भी क्या है? कम है, वो कौन है? Moles by psychometry, जिसका कम है, वो कौन है? limiting reagent. ये ज़्यादा चत्र समझ में आता है, जब हम लोग एक question करते हैं, कि moles divided by psychometry क्या होता है? limiting reagent होता है. तो question आप आज की class में लिखे, हम लोग अगली class में उसको क्या करेंगे? solve करेंगे. limiting reagent के उपर घर पर थोड़ा सा पढ़ के आईएगा theory बगरा, तो अगली class में इसके उपर सवाल solve करेंगे, आप question लिख लिजे. 3 grams of H2 react with 29 grams of O2, 3 grams of H2 react with 29 grams of O2 to yield H2O, 3 grams of H2 react with 29 grams of O2 to yield H2O, 3 gram H2 आप लिये है 29 gram आप O2 लिये है water बनाने के लिए question number 1 what is the limiting reagent what is the limiting reagent question number 2 calculate the maximum amount of water that can be formed question number 2 calculate the maximum amount of water that can be formed and question number 3 calculate the amount of question number 3 calculate the amount of one of the reactant which remain unreacted calculate the amount of one of the reactant which remains unreacted अब देखिये यह अगले क्लास में नहीं जा सकता है क्यों कि आज ही क्लास में इसको खतम करना होगा question है ना question 2 class में कैसे जाएगा question नहीं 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 question 2 class में नहीं जाता है जल्दी जल्दी 2 minute में खतम हो जाएगा देखिये ध्यान से क्या है twice of H2 when react with O2 it gives twice of H2O balance chemical reaction है यह balance chemical reaction हो गई अब आप ध्यान से देखिये इसका 4 ग्राम से इसका 32 ग्राम लगेगा तो इसका कितना मिलेगा 36 ग्राम मिलेगा यह तो मिलना चाहिए पर आपके पास इसका कितना ग्राम है 3 ग्राम है और इसका कितना ग्राम है 29 ग्राम है अब उझे ही निकालना है कि इन दोनों में से limiting reaction कौन है एक तरीका है दोनों का क्या निकाल लीजे mole निकाल लीजे और divided by उसका strikiometry है तो दोनों का mole निकाल के strikiometry से divide कीजे दो छोटा है वो क्या हो जाएगा limiting reaction moles क्या होता है mass upon molecular mass इसका moles is equal to mass upon molecular mass LR निकालने का formula moles divided by strikiometry इसका LR moles divided by strikiometry यही आगया इसको solve क्या कितना आएगा 3 by 8 इसको solve क्या कितना आएगा 29 by 32 यह approximately देखेगा 0.9 आएगा और इसको देखेगा तो कितना आएगा 0 point इसको देखेगा 0 point 32 होता तो 4 होता 0.38 के आसपस आएगा कौन छोटा है यह वाला की यह वाला which is smaller तो limiting reagent कौन है यानि आपके रियाक्षन को कौन restrict कर देगा यानि सारा का सारा calculation आप किसके हिसाब से चलेगा कहेंगे 2 mol of H2 gives what 2 mols of water आपको 2 mol का 2 mol दिया है mol को अगर mass में बदलेंगे तो कितना होगा 4 ग्राम 4 ग्राम से कितना मिल रहा है 18 दुना 36 ग्राम 1 ग्राम से कितना मिलेगा 36 भाई 4 आपको कितना दिया है 3 ग्राम दिया है 3 ग्राम से कितना हैगा 36 भाई 4 इंटू 3 यह कितना बार में कटेगा 9 बार में यानि यह कितना आंसर आ गया तो कितना पानी प्रड्यूस हुआ 27 ग्राम कौन सा लिमिटिंग रिएजेंट है H2 पूचा है तीसरा बिट में कौन सा समान बच जाएगा तो जो लिमिटिंग रिएजेंट होता हो तो पूरे-पूरी खब जाता है यह तो पूरा-पूरा खब गया इसके चार ग्राम से इसका 32 ग्राम तो इसके एक ग्राम से इसका 32 बटा-चार इसके तीन ग्राम से इसका तो इसको निकाल लेंगे यही निकालने है साइड में कह रहा है इसके चार ग्राम से इसका कितना 32 बटा-चार तो इसके 3 gram से इसका कितना 32 बटा 4 into 3 8 तिया तो यह आपका 24 gram तो यह कितना खतम हो गया होगा 24 gram तो बचा कितना तो टोटल 29 gram था उसमें से 24 gram क्या हो गया खतम हो गया तो बचा कितना आप से क्या पूछा है calculate the amount of one of the reactant which remains unreactant तो 29 gram में से 24 gram खतम हो गया तो कितना बचा तो जो LR होगा उसके बगलवला ही न बचेगा तो कितना gram बच गया 5 gram तो answer क्या होगा पहला का answer होगा H2 दूसरे का answer होगा 27 gram और 3rd का answer होगा O2 remaining is equal to 29 minus 24 that is equal to 5 स्वन्या कि LR का कैसे question बनता है सबसे important है LR निकालना एक बार LR निकाल यह उसका तो स्टाइक्योमेट्री लगा रहे unitary method इसके एक से इसका दू तो इसके दू से इसका बस होगी सबसे important है LR निकालना LR कैसे निकलता है moles upon स्टाइक्योमेट्री जिसका कम हो moles divided by स्टाइक्योमेट्री जिसका कम हो यहां तक आपका limiting reagent हो गया अगले class में कुछ limiting reagent का question कराते हुए concentration term पढ़ाएंगे और chapter आपका खतम जाएगा बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत बढ़ाएंगे कि बहुत भुत कोम हो क्भाद्री दिसकालएंगे